मैं हैरान हो जाता हूँ कि जो सामानी चीजें सामाजिक जीवन जीने वालों के संग्यान में रहती हैं, वो चीजें राजनेताओं के संग्यान में क्यों नहीं रहती हैं यह रहती हैं और जान बूच के वो ऐसा एक्ट करते हैं कि हमें तो पता ही नहीं था उनकों पास गुहार न ले जाएं, इसा भी संभव नहीं, लोगों की गुहार पर ध्यान देने की जरूरत है, मुझे लगता, ध्यान देने, एक विशे आया, ओपी सिंग्जाब ने कहा, कि एक आद केस होगा शवचाले का, नहीं, जहां मानव है, वो बच्चा हो या वैस को ह वहाँ शवचाले की आपशक्ता है, इससे तो कोई इंकार नहीं कर सकता, दिरिश भाबू, शवचाले के लिए आपने कोई सेवादार दिया नहीं, तो अध्यापक नहीं करेंगे तो कौन करेंगा, बच्चे तो करेंगे नहीं, बच्चे करेंगे तो वीडियो बन जाएग तो प्रिंसिपल से लेके और मास्टर तक नप जाएंगे और जेल भी जाएंगे, इसमें को रॉकिट साइंस है, इसके लिए CDI की जाच की जरूर्थ है, ED की जाच होगी, सवचाले को लेके, कोई तो साफ करेगा, कौन है, स्कूल में मास्टर है और बच्चा है, तीसरा तो कोई है नहीं वा, बेसिक शिक्षा परिश्यत के स्कूलों में सुलोचना, तीसरा तो कोई है नहीं न, या तो पढ़ने वाला है, पढ़ने वाले से सुलोचना जी, सवचाले साफ कराएंगी, तो जो इनके विरोध ही होंगे वो तुरह वीडियो बना के बाइरल कर देंगे इनकी नोख्री चली जाएगे। क्या यह चीज नहीं सोच सकते हम कि 8 गंटे का स्कूल है शवचाले साफ रहे तो हर स्कूल में एक शवचाले की व्यवस्था के लिए व्यक्ति रहे। यह मिड्डे मील का काम अच्छा है लेकिन ओपी सिंग जी क्या यह बहतर नहीं है कि इसके लिए व्यवस्था अलग से हो अध्यापंग से नहीं हो। कि एक नए नया केटागरी सर्जित करिए स्कूल में मिड्डे मील सवचाले आधी-आधी और उसके लिए लोग भरती करिए लोगों कमी है क्या कि यहां तो समस्य ही है कि बेरोजगार आदमी यादा है कि दिनेशी कितने स्कूल है प्राइमरी के उत्तरपदेश में कि अगरे नहीं तो सुपर भरती करना है ना चतुरुषेनी के करमशारी तब भरती होना चाहिए आज हमने थी सब्सक्राइब कर देशी को बड़ी चीज है क्या ओपी सिंग जी हम तीन ट्रिलियन चार ट्रिलियन पांच ट्रिलियन क्या-क्या मिलियन मिलियन हो रहे हैं लिगन यह नहीं कर सकते जब यह आठ तारीक को विशे आया मुझे एक चीज से पीड़ा हुई तो ओपी सिंग जी कुछ लोगों ने ऐसा रुख लिया उनको लगा कि अध्यापक शत्रू है और इनका मान मरदन करना है क्या मुझे किसान आंदोलन के दिन याद आने लगे मैंने कुछ लोगों को सलह भी दी कि इतना उग्र मत हो लिए हम सब लोग उन्हीं स्कूल में प्राइमरी के अध्यापकों से पढ़कर आए अध्यापक के पास संबान के अलाबा क्या है विजे राठी भी जानते इस बात को और दिनेश जी और ओपी सिंग जी भी कि भरना हां दिनेश जी अगर टीचर ना होते ही या सुलोचना टीचर ना होती और यह लेक पाल पठवारी हो गये होते तो ज्यादा सरसब्ज होते क नहीं होते हैं बड़ी गारियों घुम रहे होते हैं बड़ी अमकान दुकान होता नहीं गुरुजी प्रणाम यही तो अध्यापक के पास है और है क्या कैसी कैसी भाषा बोली गई अध्यापको के लिए किसी इनका काम चोर है कि इनका फलाना आये कि इनका निकाल दो इनको एक सुझाब तो आया काम नहीं करना चाहते हटा दीजी इनको प्राइवेट को दे दीजी अगर प्राइमरी सिख्षा और प्राइमरी हेल्थ भी प्राइवेट हो जाएगा तो इस देश में ननकू और जाक कहां जाएंगे उनके बच्चे कहां जाएंगे कहां जाएंगे टेक्स का पैसा हम दे रहे हैं फिर क्या तकलीफ है टेक्स का पैसा हम दे रहे हैं ना फिर क्या समस्या है हम अध्यापक कर सम्मान बाहाल नहीं कर सकते क्या इस डिजिटल हाजरी के प्रसंग ने कशी समाज के एक वर्ग में अध्यापक की प्रति कितना विश्बमन किया जा रहा है ऐसा बताया जा रहा है कि सारे अध्यापक काम चोर है यह भाषा ठीक नहीं यह विवार ठीक नहीं यह चिंतन भी ठीक नहीं मुझसे लोग जब ऐसी बात करते हैं तो चाहे प्रैमरी स्कूल हो और चाहे गाउं का अस्पताल हो ये सरकारी अस्पताल हो मैं कहता हूँ ये हैं तो लाखों लोगों की सेवा हो रही है ये नहीं होंगे तो देश के दस नामचीन जो इस्कूलों की चेने चला रहे हैं लोग हैं कमपनियों की तरह वहां तो ननकू का ललका नहीं जा सकता देलिजी उस इस्कूल के बाहर नहीं खड़ा हो सकता वो गरीब इसलिए हमने भारत नहीं यह तै कि हम प्राइमरी एजुकेशन को गर्मेंट फंड़िट रखेंगे एक और बुनियादी सवाल है जिसे ना से रोग हरे सब पीरा हरे सब पीरा सब प्रकार की पीर हर लें वह इसे मैं ओपी सिंग जी से मतला भाज़पास से निवेदन करूँगा सरकार से योगी जी से टुक्णों टुक्णों में चीजों को देखने की बजाए ओपी सिंग्जी बड़े उदात्मन से कह रहा हूँ इससे आपका राजनेतिक लाब होगा वो बाई प्रोडेक्ट है इसका लेकिन दुआएं बहुत मिलेंगी मूल बात है बहुत सारा आशिरवाद मिलेगा जनता का अध्यापकों को राज्य कर्मचारी का दर्जा दे देजिए सर्थ समस्या समाप्त हो जाए अधिकांश समस्या है अपने आप समाप्त हो जाए ये राज्य कर्मचारी क्यों नहीं हो सकते इनमें कोई कमी ही क्या, नहीं न, कुछ छोटे-छोटे मसले आते हैं, दस अजार रुपिया शिक्षा मित्र पा रहा है, अनुदेशक नौजार पा रहा है, मैंने जने कितने नेताओं से कहा, चाहे सपा के हो, चाहे बाज़पा के हो, कि मुझे बजट बना के दिखा दीजिए, छह लोगों का परिवार हो, और दस अजार रुपिया में जीवन कैसे कठेगा, बता दे, कोई ने बता पाया, क्या यह हमारे चिंतन का विशे नहीं होना चाहे हो, पिसिंग जी, हम इतने दर्द रहें क्या, प्रदेश के रूप में क्या हम उनको 25,000 रुपिया नहीं दे सकते, क्या हम इतने दर्द रहें, नहीं ना, यह 1970 का भारत नहीं है न, क्या आनाज भी बाहर से आ रहा था, हम एक तरब कहते हैं, संब्रद हो गए, शशक्त हो गए, इतने ट्रिलियन, बिलियन की हमारी आर्थवैबस्था हो गई, केता के सर, 9,000 रुपिया में जीवन नहीं कट रहा, मन करता है फासी लगा लो, क्या उत्तर दूँ उसको, क्या उनको जीनिक अधिकार नहीं, कागज में आप उनको भी मानते हो अध्यापक, विधान सभा में जब उत्तर देते हैं, तो आप कहते हो ये भी अध्यापक है, अध्यापक थोड़ी नहीं, तुम सिक्षा मित्रो अनुदेशा को, चुप़े रहो, इतना देर है, इतना कम है, ये भाव ठीक नहीं, और अंत में मैं कहूंगा, कि नवकरशाह देश संचालन के लिए महत्तपूर कड़ी है, इससे कोई इंकार नहीं करता हूपी से, लेकिन बड़े सामाजिक विश्यों पर राजनाइतिक नेत्रक्तों को आगे आना चाहिए, ऐसी मेरी धारना है, हम नवकरशाहों को नहीं चुनते, मेरे बोर्ट से चीप सेकरेटरी थोड़े न तेह होता है, लेकिन मेरे बोर्ट से विधायक तेह होता है, मंत्री और मुकी मंत्री होता है, तो हमारे उपर जब आपदा आए, तो क्या वो लोग नहीं होने चाहिए सामने, यह जो चित्र चलना आए, जिसमें मनोज जी वो ले रहे हैं, दिनेश जी से ग्यापन, इस चित्र की लोगतांत्रिक व्यवस्था के तहत, और ज्यादा गरिमा हो जाती, अगर यहा 6 लाख अध्यापक आंदोलन में मंतरी जी किसे काम में व्यस्थ हैं, और क्यों व्यस्थ हैं, इसे बड़ा कोई काम होगा, क्या, और ओपी सिंग जी ने कहा, कि एक आद इसे ग्यापन और आदेश हो सकते, एक आद नहीं है, एक आद होते तो में चर्चा ही नहीं करता, कि क महिलाओं को सुंदर वनाने की जिम्मेदारी भी है, और एक मैं देख रहा था, मुझे किसी ने भेजा, मैं सत्यता की गारंटी ने लेता, आजकल AI का भी चक्र चल रहा है, लेकिन किसी ने भेजा, राजिस्थान का ओपी सिंग जी, वहाँ आदेश हो गया कि प्राइमरी की कि जय, पंचम अध्यासमाप, पंजीरी बटी जाओ, क्या कर रहे हैं, मुर क्यों कर रहे हैं ऐसा, क्या हम लोग जब पढ़ते थे, अध्यापक पैसा कम पाता होगा उपी सिंगी, लेकि सम्मान था, आज हमने उसके सम्मान को चवराहे पर लाकर खड़ा करने का पाप किया है, उससे हमको प्राइश्चित करना होगा, जो मांगे अध्यापकों की हैं, उसमें कोई गैर वाजब मांग होती या ब्यभारिक मांग होती, तो मैं इनके पक्ष में नहीं ख़ा होता है, यह व्यवस्था से चुनकर आए लोग हैं, आईसा तो हैं को जवरिया श्कूल में आई गुश गया बोलें आप कल से मास्टर, नहीं ना, सरकार ने इनको चहनित किया है, तो फ़र इनको लाब क्यों नहीं, अध्यापक होने के मिलेंगी, इनको परिलब राज करमचारी जैसे सुविधाए क्यों नहीं मिलेंगी, मैं तो राज करमचारी रथ इतना ही जानता है ना तब यह सरकारी कर्मिचारी क्यों नहीं माने जा रहे हैं कि मैं फिर कहूंगा डिजिटल हाजरी जैसे फैसलों से पहले जो इस्टेक होल्डर हैं जो प्रभावित होते हैं उनसे बात होनी ही चाहिए लोग तंत्र में मैं सरकार से भी उम्मीद करूँगा कि इस घटना क्रम से उसने सीख लिए होगी कि आगे से कोई बड़ा फैसला बाबू लेकर आएं तो उस फाइल को रोक दीजिए और कहिए सभी समद्धित पक्षों के साथ एक राउंड नहीं तीन राउंड चर्चा कर लिए उस चर्चा के बाद जो सहमती बने वो फाइल में लिखकर लाईए तब राजा गया जारी हो धन्यवाद